नमस्कार दोस्तों, इस छोटी सी वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे Neutral और Earthing में क्या अंतर होता है, क्या Difference होता है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो फिर चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर में जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, जो ट्रांसफार्मर का जो वाइंडिंग यहाँ पे स्टार वाइंडिंग है, आर वाई बी फेज है, ओके। और इसको Grounding प्रोवाइड किया गया है। जैसे कि आप लोग देखे होंगे गांव के बाहर जो ट्रांसफार्मर रहता है उसमें हम लोग ऐसे Earthing करके इसको Grounding प्रोवाइड करते हैं किसी भी ट्रांसफार्मर को, जो कि बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में करते हैं। power ट्रांसफार्मर नहीं किया जाता है, बेसिकली ये डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में हम लोग जो Grounding इसको किया जाता है, ओके। एंड यहाँ पे देख सकते हैं जो कि हम लोग का घर है, बेसिकली जो ट्रांसफार्मर है ट्रांसफार्मर से सीधा हम लोग का घर में सप्लाई आता है, जो कि हम लोग घर में सिंगल फेज यूज करते हैं टू थर्टी एसी वोल्ट। और यहाँ पे घर में देख सकते हैं सीधा हम लोग का यहाँ पे बोर्ड है, बोर्ड में आया है power एंड बोर्ड से कनेक्टेड है हम लोग का नीचे यहाँ पे देख सकते हैं एक फ्रीज है, ओके। और जो यहाँ पे देख सकते हैं जो तीन यहाँ पे जो सॉकेट है, जो तीन थ्री ब्लॉक वाला जो यहाँ पे सॉकेट्स यूज किया गया है बोर्ड में, यहाँ पे देख सकते हैं एक पॉइंट पे आया है फेज और एक पॉइंट पे है Neutral और एक पॉइंट पे है हम लोग का जो Earthing. देखिए यहाँ पे डायरेक्ट ये Earthing के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। तो घर में बेसिकली हम लोग ऐसे इसको Earthing करते हैं और जो ट्रांसफार्मर जो होता है उसमें हम लोग ऐसे Neutral करते हैं, ओके। किसी भी टाइप का electrical इक्विपमेंट चलाने के लिए जो कि सिंगल फेज सिस्टम पे हम लोग को Neutral इंपॉर्टेंट है, ओके। यहाँ पे देख सकते हैं जो कि यहाँ पे आर फेज यूज किया गया है। यहाँ पे देखें आर फेज से यहाँ से current आएगा सीधे यहाँ पे आते हुए यहाँ पे बोर्ड में आएगा, बोर्ड से आते हुए हम लोग का जो फ्रीज है फ्रीज के अंदर से जाते हुए इसको ऑन होगा, ये चालू हो जाएगा। चालू होते हुए यहाँ से Neutral से ये रिटर्न जाके यहाँ पे Grounding हो जाएगा, ओके। तो Neutral का काम ये होता है कि कंटिन्यूअसली जो फेज से जो current आ रहा है कंटिन्यूअसली Neutral से ये रिटर्न होगा, ये एक रिटर्न पाथ प्रोवाइड करता है। अगर ये Neutral हम लोग नहीं यूज करेंगे तो हम लोग का जो फ्रीज है या यहाँ पे लाइट हो सकता है या हीटर हो सकता है, कुछ यहाँ पे कुछ भी चीज हो सकता है जो कि सिंगल फेज सिस्टम का, तो वो चीज यहाँ पे रन नहीं होगा, वो चालू नहीं होगा जब तक हम लोग यहाँ पे Neutral नहीं देंगे, ठीक है, क्योंकि इसको रिटर्न पाथ चाहिए तब जाके ये चालू होगा, ओके। और Earthing का काम क्या होता है देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए नॉर्मली यहाँ से power आ रहा है, आर फेज से आते हुए फ्रीज के अंदर जा रहा है, जाने के बाद यहाँ से न्यू, जो Neutral है Neutral से रिटर्न पाथ जा रहा है, मतलब रिटर्न हो रहा है। तो अगर चलते चलते इसके अंदर में किसी भी टाइप का शॉर्ट सर्किट हुआ है, फ्रीज के अंदर कोई भी वायर इसका बॉडी में टच हो गया है, तो उसी टाइम पे अगर कोई आके यहाँ पे फ्रीज में अगर टच करेगा तो उसको शॉक लग सकता है। तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, घर में एक पर्सनली Earthing हम लोग बनाते हैं, जो कि पाइप, मिट्टी, कोल, सॉल्ट वगैरह डाल के, आप लोगों को पता होगा बेसिकली Earthing कैसे बनाया जाता है। तो वो सब डाल के हम लोग क्या करते हैं, Earthing बनाते हैं, जो कि हम लोग का खुद का प्रोटेक्शन के लिए, पूरा घर में हम लोग प्रोटेक्शन के लिए यूज करते हैं। जो कि अगर यहाँ पे कोई आके इसको टच करेगा, अगर इसमें Earthing प्रोवाइड होगा तो जो current है इस जो यहाँ पे जो आदमी रहेगा इसका बॉडी से फ्लो ना होके क्या होगा कि ये जो Earthing है, Earthing के थ्रू जो current जो है, शॉर्टिंग current जो है, जो कि बॉडी हुआ था, वो current ग्राउंड हो जाएगा, मतलब अर्थ में चला जाएगा। अर्थ में जाने से हम लोग को जो बॉडी है वो सेव हो जाएगा, हम लोग को शॉक नहीं लगेगा। तो बेसिकली जो Earthing है हम लोग सेफ्टी के लिए प्रोवाइड करते हैं, मतलब सेफ्टी के लिए घर में हम लोग यूज करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर के पास में जो हम लोग यहाँ पे Grounding किए हैं, जो Neutral यहाँ पे जो किए हैं, ये भी हम लोग जमीन में किए हैं।
और घर के पास में जो यहाँ पे जो Earthing हम लोग कर रहे हैं, जो किए, किया गया है, ये भी हम लोग जमीन में कर रहे हैं। तो दोनों चीज यहाँ पे सेम ही जमीन में ही हो रहा है। तो इसके अंदर में ना बेसिकली डिफरेंस कुछ नहीं है, दोनों चीज इसको हम लोग अर्थ भी बोल सकते हैं, Grounding बोल सकते हैं, Neutral बोल सकते हैं, ये भी बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या है, अलग अलग यूज के लिए यहाँ पे नाम को दिया गया है, ठीक है। कुछ स्टैंडर्ड है वो लोग को डिसाइड करके यहाँ पे करते हैं, आईईसी स्टैंडर्ड होता है, आप लोग को पता होगा। तो यहाँ पे सेम जमीन में ही करते हैं, लेकिन इसका यूजेस हम लोग अलग अलग जगह पे करते हैं, ठीक ना। डिफरेंस ये होता है Neutral में और Earthing में। अगर आपसे कोई पूछे तो ये बोल सकते हैं कि जो फेज से जो current आ रहा है तो कंटिन्यूअसली उसको रिटर्न पाथ प्रोवाइड करने के लिए हम लोग Neutral यूज करते हैं। यहाँ पे देखिए आर फेज से आ रहा है और ब्लैक से जो Neutral है, Neutral से कंटिन्यूअसली रिटर्न पाथ होगा, मतलब रिटर्न पाथ यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है, ओके। कंटिन्यूअसली यहाँ से current फ्लो होगा, फेज से आएगा, ब्लैक से रिटर्न होगा। और Earthing क्या होता है, जब कोई यहाँ पे जो भी इक्विपमेंट है हम लोग का कोई शॉर्ट हो गया है, बॉडी हो गया है, उसी टाइम पे ओनली एक्टिव होगा, उसी टाइम पे यहाँ से current फ्लो होगा और Earthing करेगा, ठीक ना। तो यही डिफरेंस है दोस्तों कि Neutral में और Earthing में। Neutral हम लोग रिटर्न पाथ प्रोवाइड करने के लिए यूज किया जाता है और Earthing हम लोग सेफ्टी जो है घर का सेफ्टी के लिए, खुद का सेफ्टी के लिए यूज करते हैं। और दोस्तों और एक पॉइंट है, जैसे कि हम लोग अगर यहाँ पे Neutral यूज ना करेंगे, Neutral यहाँ पे ओपन कर देंगे, ओपन करके जो Earthing है ना, Earthing को यहाँ पे अगर हम लोग कनेक्ट कर देंगे ना, तो भी हम लोग का जो इक्विपमेंट है ये चालू हो जाएगा, ये चलता रहेगा। लेकिन ये जो कंडीशन होता है ना अनसेफ होता है, क्योंकि देखिए power यहाँ से आएगा, आने के बाद आपका जो Earthing है यहाँ से डायरेक्ट आपका Grounding होगा, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ना थोड़ा सा अनसेफ हो जाता है, इसलिए नहीं किया जाता। इसलिए अलग से ही स्पेशली Grounding करने के लिए जो Neutral एक रिटर्न पाथ बनाया जाता है, जो कि ट्रांसफार्मर के थ्रू, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे Neutral पाथ बनाया गया है। और जो घर के पास में क्या है कि हम लोग सेफ्टी के लिए यहाँ पे Earthing पाथ बनाते हैं। I hope दोस्तों ये जो टॉपिक है आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। तो अगर कोई डाउट रहे तो नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आंसर करने का कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।